Hello everyone, आज मैं फिर आपके लिए इम्पोर्टेंट टॉपिक लेके आई हूँ spectroscopy का। ये एट मार्क्स का क्वेश्चन है। Auger electron spectroscopy sem two के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है, तो इसको आपने अच्छे से समझना है एंड पूरे नोट्स मिलेंगे, पूरी वीडियो देखनी है। ये एक ऐसी टेक्निक है जो यूज़ की जाती है सॉलिड्स के सरफेस कंपोजिशन को देखने के बारे में। मतलब कोई भी सॉलिड का कैसा सरफेस है उसको हम इस टेक्निक से पता कर सकते हैं। इसको ऑक्सीडेशन कैटालिसिस के बारे में भी जानने के लिए यूज़ किया जाता है। मतलब मैंने कोई भी ऑक्सीडेशन करवानी है उसमें कितना कैटलिस्ट यूज़ हुआ, कितना कैटलिस्ट का प्रोसीजर था, उसका भी हम इस मेथड से पता कर सकते हैं। केमिस्ट्री ऑफ फ्रैक्चर्ड, उसके बारे में भी हमें इस मेथड से पता चल जाता है। इंटरफेसेस एंड ग्रेन बाउंड्रीज, तो उसके जो तीन हैं बेनिफिट्स उसका हमें ए ई एस मेथड से पता चल जाता है। ये एक ऐसी टेक्निक है जो हमें ये तो देती ही है बेनिफिट्स, लेकिन आगे हम इसके एप्लीकेशंस पढ़ेंगे डिटेल में, जो आपसे अलग फाइव और सिक्स मार्क्स में पूछा जाता है।
तो ए ई एस spectroscopy है वो थ्री स्टेप्स से बनी होती है। फर्स्ट स्टेप होता है atomic ionization, electron emission and analysis of emitted Auger electron.
इसमें से जो है वो सिर्फ टू स्टेप्स को कंसीडर किया जाता है, थर्ड वाले को स्टेप को कंसीडर नहीं किया जाता क्योंकि ये हाई सेंसिटिविटी और इसकी कंडीशंस होती हैं, तो ओनली टू स्टेप्स को ही कंसीडर किया जाता है क्योंकि जो थर्ड वाली है वो प्रॉब्लम डिटेक्टिंग होती है, प्रॉब्लम डिटेक्ट करता है चार्ज पार्टिकल्स की और हाई सेंसिटिविटी होती है, तो इसलिए इसको प्रैक्टिकल्स में इन्वॉल्व नहीं किया जाता है। एंड इसके लिए एडिशनल रिक्वायरमेंट्स होती हैं कि इनको जो इलेक्ट्रॉन एमिटेड हुए हैं उनकी काइनेटिक एनर्जी डिटरमिन होनी चाहिए। अगर वो डिटरमाइन नहीं है, काइनेटिक एनर्जी का नहीं हमें पता, तो हम उसमें कुछ भी अप्लाई नहीं कर सकते हैं। मतलब रिक्वायरमेंट्स ज़रूरी होती है, लेकिन फर्स्ट एंड टू प्रोसेस है जो वो बिना किसी कंडीशन एंड रिक्वायरमेंट्स के हो जाती हैं, इसलिए वही स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं। अब हम देखें आयनाइजेशन, जिसमें हम K L one and L two levels को इन्वॉल्व करेंगे, जिसके हमें जो मेन है उसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। ये लेवल्स होते हैं, ये शेल्स होती हैं, आपने पढ़ा ही होगा। तो K and L one and L two levels he involve होते हैं। आयनाइजेशन में देखें तो अगर प्रोसेस है जो इनिशिएटर होता है
core hole से। This is a typically carried out by exposing the sample to beam of higher energy electron. उसको सैंपल को हमें हायर एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स में छोड़ना होता है, तभी वो प्रोसेस इनिशिएट होता है। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, जो ये आप देख सकते हैं एल वन लेवल है, L two three, L three, similarly ये एल वन है, एल टू थ्री। तो ऐसे क्या है, ये वैक्यूम में, वैक्यूम लेवल में थे, मतलब एयर लेवल में थे। जब हमने उसकी आयनाइजेशन करवाई तो के इलेक्ट्रॉन के शेल निकल गया इसमें से एंड हायर एनर्जी इलेक्ट्रॉन की प्रेजेंस में। तो आप देख सकते हैं ionization occur by removal of K shell electron. तो आयनाइजेशन क्या कब हुई, जब के इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकल गया। अब आता है नेक्स्ट स्टेज रिलैक्सेशन। इसमें क्या बता रहे हैं कि आयनाइज्ड एटम जो है वो रिमेन अपने वही कोर में रहता है जहाँ से वो रिमूव किया गया था। And in highly excited state, वो स्टेट हाईली एक्साइटेड होती है एंड will rapidly relax, और रिलैक्स भी बहुत जल्दी हो जाती है एंड अपने लो एनर्जी स्टेट में वो वापस चला जाता है। इसके दो मेन रूट्स होते हैं, कहाँ कहाँ से ये जाता है, X-ray X-ray fluorescence and Auger emission. So ये जो था वो इसका एक अब हम इसके स्ट्रक्चर देखेंगे, कैसे ये वर्किंग होती हैं, शेल्स कैसे आयनाइज्ड होते हैं एंड स्ट्रक्चर की कैसे वर्किंग होती है एंड उसके एप्लीकेशंस। तो ये इसके डायग्राम है, स्ट्रक्चर है जो जिसमें आप देख सकते हो कि सैंपल को इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉन गन के सामने रखा गया है। जब उसकी जो लाइट आएगी एंड इलेक्ट्रॉन डिटेक्टर उसको डिटेक्ट करेगा कितनी अमाउंट ऑफ हमने उसको देनी है इलेक्ट्रॉन। एंड ये जो है वो सैंपल है, इलेक्ट्रॉन बीम जो रेड कलर की है एंड ये इलेक्ट्रॉन डिटेक्टर है, डाटा एक्विजिशन, ठीक है, ये बैटरी है। तो ये सारे स्ट्रक्चर हैं। ये जो है वो स्मॉल स्ट्रक्चर है, लेकिन डिटेल स्ट्रक्चर जो है वो आपको अभी मैं आगे करवाऊंगी। आपके ऊपर डिपेंड है, अगर आप ये करना चाहते हो तो ये भी कर सकते हो, ये भी सही है। और अगर आप चाहते हो कि ज़्यादा अच्छे से आपने लिखना है, मतलब प्लस पॉइंट चाहिए, तो दूसरे स्ट्रक्चर आप कर सकते हो अटेम्प्ट। सो ये है सेकंड ऑप्शन। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सैंपल है जो वो लेफ़्ट हैंड साइड में है, इलेक्ट्रॉन गन है, इलेक्ट्रॉन मल्टीप्लायर है एंड रिमोट से वो कंट्रोल हो रहा है एंड रिमोट के साथ एम्पलीफायर लगा है एंड then जो रिमोट है वो कंप्यूटर के साथ कनेक्टेड है, कंप्यूटर पे वो अलग अलग तरीके से डिस्प्ले हो रहा है।
तो यहाँ से क्या है वो डिजिटल प्लॉटर में भी वो एक ग्राफ के तरीके से भी एंड एक एनर्जी एरिया के तरीके से एंड किसी भी तरीके से हम उसको डिस्प्ले कर सकते हैं कंप्यूटर के ऊपर। एंड जो मेन है वो है सप्लाई जो उधर से हो रही है, and sample electron gun and electron multiplier and remote and computer. इतना सर्किट आपने ज़रूर बनाना है। लेकिन अगर आप ये वाले डायग्राम अटैम्प्ट कर रहे हो तो आपको जैसे दिखाया गया सेम टू सेम आपने वैसे ही ड्रॉ करना है। अगर आपसे ये टिपिकल लग रही है आपको तो आपको जो पहले वाली ऑप्शन दी है वो बिल्कुल करेक्ट है, उसके साथ जाएंगे तो आपके मार्क्स अच्छे आ जाएंगे। लेकिन प्लस पॉइंट चाहिए तो ये वाली डायग्राम। अब देख लेते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन। स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन ज़रूर करना है। It consist of an ultra vacuum chamber console of sample manipulator unit. क्या इसमें क्या क्या चीज़ें लगी हैं? एक वैक्यूम चैम्बर लगा है, सैम्पल मैनिपुलेटर लगा, यूनिट लगी है and combination of electron gun and auxiliary equipments लगे हैं। And on include greasing incidents electron and splitter ion gun for cleaning surface. जो स्प्लिटर आयन है उसको सरफेस को क्लीन करने के लिए एंड प्रोफाइल को स्टडी करने के लिए लगाया गया है। एंड जो ये स्पेक्ट्रोमीटर है are available are as large beam depth profiling instrument, मतलब ये बहुत ही लार्ज बीम की तरह एक अवेलेबल होता है। और प्रोफाइलिंग इंस्ट्रूमेंट्स होता है जो मतलब जो यूज़ करता है उसकी प्रोफाइल अलग बनती है एंड वही रिस्पॉन्सिबल होता है जो एक्टिविटीज़ के साथ हुई है। If instrument is used as a high sensitivity depth profiler also a high lateral resolution, मतलब अगर इसको इंस्ट्रूमेंट को यूज़ किया जाता है हाई सेंसिटिविटी के साथ, कोई भी हाई सेंसिटिविटी होती है इसमें एंड तो इसमें क्या एक कंडीशन होती है कि उसका जो माइक्रो प्रोब है उसकी जो बीम डायमीटर है वो फाइव माइक्रोमीटर होना चाहिए। अगर इस इंस्ट्रूमेंट को आप बहुत हाई सेंसिटिविटी से डील करना चाहते हो तो कंडीशन अप्लाई होती है।
तो यहाँ से आप बाकी भी एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं। इसको मैंने हिंदी फॉर्म में लिखा है जो आपको ईज़िली लर्न हो जाए। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही है और मैंने कोई भी आलतू फालतू बात नहीं की है इस वीडियो में, सीधा पॉइंट की बात की है जो आपका टाइम वेस्ट ना हो। तो प्लीज़ इतने एफर्ट्स के लिए मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करिए।
तो यहाँ से आप देख सकते हो कि एनर्जी डिस्ट्रीब्यूशन जो इलेक्ट्रॉन से निकलनी थी, ठीक है, टारगेट एन ई से वो एमिट होगी। जब हम नेगेटिव वोल्टेज उसको अप्लाई करेंगे आउटर सिलेंडर के जो सिलेंड्रिकल मिरर से बना हुआ है, जब हम उसके ऊपर वोल्टेज अप्लाई करेंगे आउटर सिलेंडर क्या है स्कैन हो जाएगा, मतलब पूरा उसका एक मशीनिंग बनी है। जो अगर हम एक पार्ट को यूज़ करते हैं, टच करते हैं, तो ऑटोमेटिकली सारे पार्ट्स इन्वॉल्व हो जाते हैं एंड स्कैन हो जाता है। इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन को हम मेज़र कर सकते हैं करंट आउटपुट से। डिजिटल फिल्टर को रिमूव करके हाई फ्रिक्वेंसी की नॉइज़ कंपोनेंट को निकाल सकते हैं सिग्नल से। And signal averaging use electron multiplier, and उसको करने के लिए हमें इलेक्ट्रॉन मल्टीप्लायर की ज़रूरत होती है जो क्रॉस कर सकता है रेंज को एनर्जी की। सो एश्योर करती है कि पीक जो है वो अबव है या अबव स्टैंड कर रही है या बिलो स्टैंड कर रही है। तो यहाँ से आप सारी वर्किंग देख सकते हो। इसको मैंने डिटेल में एक्सप्लेन इसलिए नहीं किया क्योंकि जब आप खुद पढ़ोगे तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा एंड वीडियो बेफालतू की लंबी चली जाएगी, ठीक है। तो आप यहाँ से समझ सकते हो। अगर फिर भी आपको प्रॉब्लम आएगी तो आप मुझसे Fb पेज पर कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। सो कोई भी मसला नहीं है। जाता है एग्ज़ाम में वो है एप्लीकेशन। तो एप्लीकेशन आपने ज़रूर करके जानी है क्योंकि सम टाइम ये कंपलसरी क्वेश्चन में आ जाता है। देख लेते हैं कि ए ई एस की एप्लीकेशंस क्या हैं। ये chemical shift देख सकते हैं हम इस मेथड से। तो क्या कैसे देखेंगे हम केमिकल शिफ्ट्स? अगर केमिकल शिफ्ट्स के बारे में नहीं पता है तो उसके ऊपर मैंने अलग वीडियो बनाई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप देख लेना। तो chemical shift की हम देख सकते हैं through the peaks of the A E S, and A E S is the good for element with low atomic number and high spatial resolution. मतलब जिसका एटॉमिक नंबर कम है, ठीक है, उनके लिए बहुत अच्छा ये मेथड है, क्योंकि जो स्मॉल एटॉमिक नंबर वाले होते हैं ना, उनसे डील जो है वो कम इंस्ट्रूमेंट्स करते हैं, लेकिन ये एक इकलौता है, इकलौता नहीं है, और भी होंगे जो इसके लिए ये मेथड बेस्ट माना जाता है, क्योंकि इसमें हाई स्पेशल रेजोल्यूशन मिलता है, मतलब रेजोल्यूशन हाई हो रहती है एटॉमिक नंबर्स की जो कम होते हैं। इससे हम सॉलिड सरफेस की क्वालिटेटिव एनालिसिस भी कर सकते हैं। क्वालिटेटिव मतलब उसकी क्वालिटीज़ का पता कर सकते हैं कि किस चीज़ से वो जो सॉलिड का सरफेस बना है। अगर ए ई एस लोअर है तो वो थोड़ी ही एटॉमिक लेयर में ही पेनिट्रेट करेगा। तो हमें यहाँ से क्या पता चलेगा कि सॉलिड सरफेस के अगर ए ई एस हमारे यहाँ पे लोअर आ रही है, मतलब जो चीज़ उसमें सॉलिड सरफेस में है वो कम पेनिट्रेट करेगी, तो यहाँ से हमको इतना इसका गेस हो जाता है विद this method. तो थर्ड है, फोर्थ है जो पॉइंट वो है क्वांटिटेटिव एनालिसिस में क्या है, रिस्ट्रिक्टेड होती है। तो सिर्फ एलिमेंट एलिमेंटल एनालिसिस तक ही ये रिस्ट्रिक्टेड है, कोई और चीज़ के लिए हम इसको नहीं यूज़ कर सकते। क्वालिटेटिव में कर सकते हैं, लेकिन क्वांटिटेटिव में केस ये है कि हम सिर्फ एलिमेंटल की ही एनालिसिस कर सकते हैं। ऑक्सीडेशन स्टेट का भी पता चल जाता है Auger electron spectroscopy से। एंड रही और पॉइंट्स की बात, तो स्टार्टिंग में मैंने आपके साथ थोड़े से पॉइंट्स डिस्कस किए थे कि ये एप्लीकेशन किस चीज़ के लिए यूज़ होती है, वो पॉइंट्स भी आप अपनी इसमें यूज़ कर सकते हैं, जिससे आपकी क्या है क्वेश्चन की स्ट्रेंथ अच्छी चली जाएगी। तो ये टॉपिक यहाँ पे पूरा होता है। I hope आपको ये वीडियो समझ आ गई होगी। अगर कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। एंड जैस जो जो कमेंट्स में आपने टॉपिक्स बोले हैं मैं जल्दी उसके ऊपर वीडियो लेके आऊँगी, लेकिन आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा क्योंकि इतने टॉपिक्स हैं एंड बनाने भी हैं, तो थोड़ा सिंप्लीफाई करने की कोशिश करती हूँ जो आपके लिए इजी रहे, नहीं तो एज तो गूगल से उठा के मैं भी ला सकती हूँ। तो पेशेंस ज़रूर रखिए। एंड अगर चैनल पर नहीं हो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए एंड लाइक ज़रूर करिए। लाइक के मुझे कोई पैसा नहीं मिलता है, बस इतना पता चल जाता है कि मेरी वीडियो की क्वालिटी क्या है। अगर अच्छी नहीं लगी है तो कोई बात नहीं, आप डिसलाइक भी कर सकते हो, बट फीडबैक ज़रूर दें।